एक दिन गौतम बुद्ध अपने शिश्यों के साथ एकदम शांत बैठे हुए थे। उन्हें इस प्रकार बैठे हुए देख शिश्य चिंतित हुए कि कहीं वह स्वस्थ तो नहीं है। एक शिश्य ने उनसे पूछा कि आज वह मौन क्यों बैठे हैं, क्या शिश्यों से कोई गलती हो गई है। इसी बीच एक अन्य शिश्य ने पूछा कि क्या वह स्वस्थ हैं, पर बुद्ध मौन रहे। तबी कुछ दूर खड़ा व्यक्ति जोर से चिलाया, आज मुझे सभा म बैठने की अनुमती क्यों नहीं दी गई है। बुद्ध आखे बंद करके ध्यान मग्न हो गए। वह व्यक्ति फिर से चिलाया, मुझे प्रवेश की अनुमती क्यों नहीं मिली। इसी बीच एक उदार शिश्य ने उसका पक्ष लेते हुए कहा कि उसे सभा में आने की वह अचूत है। इस पर कई शिश्य बोले हमारे आश्रम में जातपात का कोई भेधी नहीं फिर वह अचूत कैसे हो गया। तब बुद्ध ने समझाया आज वह क्रोधित होकर आया है। क्रोध से जीवन की एकाग्रता भंध होती है। क्रोधी व्यक्ति प्राया मानसिक हिं इसा ही मनुश्य का महान करतव्यव परमधर्म है। वह बुद्ध के चरनों में गिर पड़ा और कभी क्रोध न करने का प्रण लिया। शिक्षा, आश्य यह है कि क्रोध के कारण व्यक्ति अनर्थ कर बैठता है और पश्चाता अप उसे बाद में होता है, जिसका कोई अब नहीं मिलता इसलिए हमें क्रोध नहीं करना चाहिए। असल मायने में क्रोधित व्यक्ति अच्छूत हो जाता है और उसे अकेला छोड़ देना चाहिए। क्रोध करने से तन, मन और धन तीनों की हानी होती है। क्रोध से ज्यादा हानिकारक कोई देना चाहिए।